दोस्तों अगर आप लोग WhatsApp का यूज करते हैं तो यह ख़वर आप लोगों के लिए है कि WhatsApp की जो नई Privacy Policy थे जो कि 15 मई से लागू होने वारी थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया है लेकिन WhatsApp की तरफ से यह नहीं बताया गया है कि यह Policy कब तक एक्सटेंड करी गई है यानि कि जो नई Privacy Policy है उसको आगे कब तक एक्सटेंड किया गया है यानि कि अगर आप लोग WhatsApp को खोलते हो और अगर आपने अभी तक Privacy Policy को एक्सट नहीं किया है तो आप लोगों तक यह रिमाइंडर आ रहा होगा कि नई Privacy Policy को एक्सट करो और आगे बढ़ो और यूज करो तो ज इलीट नहीं करा जाएगा और जो भी Privacy Policy उसको एक्सट करने की तारीक को बिना डेट के एक्सटेंड कर दिया गया है नई Privacy Policy क्या है नई Privacy Policy यह है कि जो भी आपके डेटा है जो भी आपके कॉंटेक्ट्स है उनको as a marketing यूज किया जा सकता है Facebook और Instagram से वह अटेज कर सकते ह जो भी आपका डेटा है जो भी आपके कॉंटेक्ट है उनको यूज किया जा सकता है जो भी आपके चैटिंग या उनके कुछ keywords को निकाल करके कहलो कि marketing का यूज किया जैसे कि कोई भी advisor अपने कुछ ads चला रहा है अगर वो कुछ बेचना चाहता है मान लो कि आपके पास आपकी नीड क्या है तो WhatsApp की इस privacy नई privacy policy को अगर आप accept करते हो तो WhatsApp और Facebook या फिर कहलो कि Instagram पे जो ads चलते हैं वो काफी accurate लोगों तक पहुश पाएंगे इसलिए WhatsApp का कहना है कि हम यह नई privacy policy लाएं बाकि WhatsApp का यह भी कहना है कि जो भी users होंगे उनके data पर किसी तरह का effect ने होगा तो if and but हर जगह है आपका क्या कहना है इस नई privacy policy को लेकर के नीचे comment करो और दूसरों तक भी share करके यह बताओ और साथी अगर आपने accept नहीं किया तो मत करो accept अगर चल रहा है WhatsApp चलने दो और अगर आप accept करते हो तो चाहिर से बात है कि WhatsApp के मन बढ़ जाएंगे और वह अनाब सनाब और भी आगे policy लेकर के आ सकता है और अगर हम लोग जादा से जादा लोग accept नहीं करते हैं उस चीज़ को तो वो अपनी privacy policy को change कर सकता है जिस तरह से पहले था उस तरह सी कर सकता है तो मैंने अभी तक नहीं किया accept और आप लोग भी मत करना ठीक है यह मेरा suggestion है बाकि आप लगो की माझ जी थैंक य। वेरी मच